दोस्तों ये है आपका सामने honda की तरफ से sp 160 का जो 160 cc मतलब अभी अभी जो निकला गया है honda की तरफ से। इसका सबसे बढ़िया चीज़ लगता है देखने में भाई, इसका पीछे से एडवेंचर जैसा लुक और सीट हाइट आपको 7.96 mm का मिलता है। फ्यूल टैंक आपको 12 लीटर का दिया जाता है। इसमें dual channel single channel ABS दोनों मिल जाता है आपको ऑप्शन। और इसका कुछ आपको On Road प्राइस एक लाख थर्टी नाइन थाउजेंड कुछ On Road प्राइस पड़ने वाला है इसका। हमारे चीज़ डिटेल में फिट एंड फिनिश वगैरह आगे देखेंगे भाई। ये है कुछ इसका ओवरऑल साइड से लुक। चलते हैं तो चलिए पहले ही बात शुरू करते हैं गाड़ी का फ्रंट लुक से। फ्रंट लुक में आपको कुछ इस हिसाब से देखने को मिलेगा भाई। डीआरएल नहीं मिलता है आपको, लेकिन आपको एलईडी हेडलाइट सेटअप कुछ इस हिसाब से देखने को मिलेगा। इसका कुछ डिज़ाइन यह है कुछ आपका गाड़ी का बाइजर का डिज़ाइन भाई। यहाँ में आपको विंडशील्ड कुछ इस हिसाब से ब्लैक पार्ट में देखने को मिलता है। यहाँ में आपको बॉडी कलर ही बाकी का सा कलर देखने को मिलेगा। यह कुछ आपका फ्रंट में आपको मैट गार्ड देखने को मिलता है कुछ इस हिसाब से। इसका शेप कुछ इस हिसाब से आपको स्मूथली फिनिश देखने को मिलेगा। और यह कुछ इस साइड डिस्क ब्रेक से लेकर कुछ इस हिसाब से आपको इस साइड का लुक स्पोर्ट टाइप स्पोर्ट्स टाइप मतलब लुक दिया गया है। यह है कुछ आपका एबीएस आपको सिंगल चैनल देखने को मिल रहा है। और यह कुछ आपका यहाँ का रिफ्लेक्टर, यहाँ में आपको एबीएस कुछ इस हिसाब से देखने को मिल रहा है। और यह कुछ आपका गाड़ी का टायर साइज एट्टी हंड्रेड सेवनटीन का आपको टायर साइज देखने को मिलेगा। बाकी डिस्क ब्रेक क्लेपर से लेकर कुछ इस हिसाब से यहाँ में आपको फंक्शन फिटेड देखने को मिलता है, काफ़ी अच्छा हिसाब से सिस्टम सारा। या मैं आपको कुछ अंदर में इस हिसाब से देखने को मिलेगा। और यह कुछ आपका गाड़ी का नंबर प्लेट का फिट का जगह, यह है कुछ आपका गाड़ी का हैंडल पोजीशन देखने को मिलेगा आपको। काफ़ी मतलब चौड़ा आपको अच्छा हिसाब से सामने का डिस्क ब्रेक लीवर आपको काफ़ी स्मूथ देखने को मिलता है। यहाँ में आपको इंजन स्विच कुछ इस हिसाब से देखने को मिलेगा। यहाँ में आपको फोर इंडिकेटर का मीटर स्विच और यह है आपका सेल्फ का स्विच और यह है कुछ आपका अपर डिपर का स्विच देखने को मिलता है। यह है आपका टर्न इंडिकेटर का, यहाँ में आपको फ़ोन देखने को मिलेगा कुछ इस हिसाब से। बाकी क्लच आपको स्मूथ ही मिलने वाला है क्योंकि नया है गाड़ी, अभी स्मूथ ही लग रहा है देखने में। और यह कुछ आपका स्टीयरिंग का मतलब चौड़ाई काफ़ी लॉन्ग आपको देखने को मिलता है। ये इसका पोजीशन काफ़ी अच्छा है। ये आपके आपको डिजिटल कंसोल मीटर देख, मीटर देखने को मिल जाएगा। गाड़ी में अभी बैटरी खुला हुआ है इसीलिए मीटर नहीं ऑन कर पा रहा हूँ। चाबी आपको दो हिसाब से देखने को मिल रहा है। एक में आपको रेड honda का बैजिंग देखने को मिलेगा। यह है कुछ आपका यहाँ पे सेट का बटन दो इस साइड में मिलता है लेफ्ट साइड में। और यह है कुछ आपका मीटर का शेप। बाकी बात करें तो यहाँ में आपको पेट्रोल का ढक्कन का ऊपर भाई अच्छा हिसाब से ग्रे का कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है टैंकी का मिडिल से। यह कुछ आपका गाड़ी का टैंक साइड का डिज़ाइन भाई कुछ इस हिसाब से आपको देखने को मिलता है। और अभी चलेंगे भाई नीचे से कुछ आपका गाड़ी का ये है कुछ यहाँ पे बैटरी का लाइन खोला हुआ है इसलिए मैं गाड़ी को ऑन नहीं कर पाया। और ये है कुछ आपका चेन का भाई सिस्टम, चेन का सिस्टम आपको काफ़ी क्लासी टाइप का दिया गया है। जल्दी मतलब इसको आपको क्लीन नहीं करवाना पड़ेगा और जल्दी आपका ये ढीले भी नहीं होगा। यह है आपका कुछ डबल स्टैंड और यह है कुछ आपका गाड़ी का लॉक। यहाँ में यहाँ पे आपको कुछ इस हिसाब से गार्ड दिया गया है और यह है कुछ आपका गियर शिफ्टिंग लीवर और यह कुछ आपका फुट रेस्ट। यहाँ में आपको कुछ इस हिसाब से इंजन का फिट एंड फिनिश देखने को मिल रहा है। यह कुछ भाई गाड़ी का लुक इस साइड से और यह कुछ ऊपर से भाई गाड़ी का फुल आपको ओवरव्यू लुक दिखाने की मैं कोशिश कर रहा हूँ। और यह है यहाँ में आपको 160 लिखा हुआ पीछे देखने को मिलेगा। ये है कुछ भाई गाड़ी का रियर व्यू। यहाँ में आपको टेल लैंप का डिज़ाइन सबसे जो यूनिक खास हिसाब से दिया गया है, इसमें काफ़ी ये देखने में आपको अच्छा लगेगा। ये है कुछ आपका टेल लैंप, एम शेप में आपको देखने को मिलेगा टेल लैंप। और यह है कुछ इसका ओवरऑल लुक। यह है कुछ गाड़ी का भाई हेलोजन में इंडिकेटर जो पहले जैसा ही देखने को मिल रहा है, इसमें कोई मतलब ऐसा यूनिक नहीं मिल रहा है। नंबर प्लेट के ऊपर में आपको हेलोजन में एक बाल पे मिलेगा। यह कुछ आपका नंबर प्लेट के जगह। और यह कुछ भाई गाड़ी का यहाँ का पीछे का हैंडल जो पकड़ के पकड़ के बैठने के लिए यहाँ में आपको कुछ इस हिसाब से बेजिंग देखने को मिलेगा और ये 160 लिखा हुआ देखने को मिल रहा है। और यह है कुछ पूरा ओवरव्यू पीछे का हिस्सा का। मिडिल में आपको पूरा मतलब यह कुछ आपका भाई टायर स्पोर्ट्स का टायर आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ में आपको पीछे का डिस्क कुछ इस हिसाब से देखने को मिलेगा, इसका जो कॉम्बिनेशन और डिज़ाइन है। और यह है कुछ आपका एग्जॉस्ट पाइप, यहाँ में उस ऊपर में आपको क्रोम का प्लेट देखने को मिल जाएगा। यह है कुछ पीछे का फुट रेस्ट और यह है सामने का, यहाँ में आपको ब्रेक का लीवर कुछ इस हिसाब से बैक का देखने को मिलेगा। गाड़ी में आपको किक का भी स्टार्ट का ऑप्शन देखने को मिलता है। ये जो मिडिल का पार्ट है इसमें आपको चमकने वाला आपको ग्रे कलर देखने को मिलता है, एसपी लिखा हुआ क्रोम में। यह कुछ भाई सीट का पोजीशन काफ़ी अच्छा हिसाब से कंफर्ट मतलब क्रूजिंग वाला आपको सीट कंफर्ट देखने को मिलेगा इसमें। यह कुछ आपका मिडिल का यहाँ का ग्रे कलर का पार्ट काफ़ी यूनिक आपको देखने को मिल रहा है। इसका कलर ई ट्वेंटी यहाँ में आपको लिखा हुआ देखने को मिलेगा। यहाँ में आपको कुछ इस हिसाब से देखने को मिलेगा जो नियॉन कलर का साथ बीजिंग यहाँ में आपको honda का लोगो का साथ honda क्रोम में लिखा हुआ देखने को मिलता है। यह कुछ आपका भाई राइट साइड से इंजन का फिनिश और यहाँ में आपको स्टार्ट का ऑप्शन किक का भी दिया गया है, कुछ इस हिसाब से आपको मिलता है। यहाँ पे honda लिखा हुआ काफ़ी स्मूथ आपको यहाँ में फिनिश देखने को मिलता है जो इंजन में आपको काम किया गया है। और यह कुछ भाई यहाँ का सेफ्टी गार्ड आपको देखने को मिलता है फ्रंट में। यह भाई गाड़ी का टायर का ग्रिप काफ़ी चौड़ा आपको टायर पीछे का देखने को मिल रहा है। और भाई ये है गाड़ी का ओवरऑल साइड से लुक, पीछे से साइड से। video भाई काफ़ी लंबा हो रहा था, लॉन्ग हो रहा था, इसीलिए मैं video को इतना लंबा नहीं करना चाहता हूँ। video यहाँ पे ही ख़त्म करता हूँ दोस्तों। video आपको अच्छा लगा होगा, अच्छा लगे तो चैनल में नए हो तो subscribe करके video को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों। Thank you.